नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए 15 मार्च 2022 से बनने वाले HARYANA CURRENT AFFAIRS से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, चार दिवसीय ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी कुश्ती चैंपियनशिप में हरियाणा के किस जिले के निवासी अमन ने गोल्ड मेडल जीता है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी रोहतक जिले के निवासी अमन ने चार दिवसीय ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। रोहतक जिले की स्थापना आपकी 1 नवंबर 1966 को की गई थी। रोहतक जिले को शुगर सिटी के उपनाम से भी जाना जाता है। फ्री स्टाइल कुश्ती मुकाबले में 61 किलोग्राम भार वर्ग में एमडीयू रोहतक के अमन ने बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी भोपाल के पहलवान सोरादा को हराकर स्वर्ण पदक जीता है। और बीयू मणिपुर के राहुल और मेवाड़ यूनिवर्सिटी के प्रवेश राणा ने तृतीय स्थान हासिल किया है, यानी राहुल ने दूसरा और मेवाड़ यूनिवर्सिटी के राणा ने तीसरा स्थान हासिल किया है। 72 किलोग्राम कैटेगरी में दीनदयाल उपाध्याय यूनिवर्सिटी शेखावत के राहुल ने प्रथम स्थान, एमडीयू रोहतक के राहुल ने द्वितीय स्थान और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी के शुभम थोराट ने और वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी जौनपुर के मुलायम यादव ने तीसरा स्थान हासिल किया है। 92 किलोग्राम कैटेगरी में doctor K N Modi university Rajasthan के मोहित ने प्रथम स्थान, इंदिरा गांधी मीरपुर यूनिवर्सिटी रेवाड़ी के सूर्य ने दूसरा स्थान और लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब के सोमवीर और एमडीयू रोहतक के प्रदीप ने तीसरा स्थान हासिल किया है। ग्रीको रोमन कुश्ती के 60 किलोग्राम भार वर्ग में लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब के प्रवेश ने प्रथम स्थान, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के दिनेश ने द्वितीय स्थान और पुणे यूनिवर्सिटी के शेख सद्दाम और एमडीयू रोहतक के हरदीप ने तीसरा स्थान प्राप्त किया है। और 77 किलोग्राम भार वर्ग में कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के सागर ने प्रथम स्थान हासिल किया और लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब के रोहित ने दूसरा स्थान और एमडीयू रोहतक के सचिन और चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी मोहाली के हरदीप ने तीसरा स्थान प्राप्त किया है।
87 किलोग्राम कैटेगरी की बात करें तो इसमें प्रोफेसर राजेंद्र सिंह यूनिवर्सिटी यानी प्रयागराज के राम सिंह यादव ने प्रथम स्थान हासिल किया है। एमडीयू रोहतक के मोनू जागलान ने द्वितीय स्थान, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब के दीपक हुड्डा और बाबा मस्तनाथ अस्तलभोर के रजनीश ने तीसरा स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले के गांव गाजूवाला के सरकारी स्कूल के छात्र विशाल का चयन इंस्पायर अवार्ड को लेकर राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए हुआ है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी फतेहाबाद जिले के निवासी विशाल का चयन इंस्पायर अवार्ड को लेकर राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में शेख चिल्ली किस जिले की पहचान है? तो दोस्तों हरियाणा में शेख चिल्ली आपकी फतेहाबाद जिले की पहचान है और शेख चिल्ली का मकबरा है आपका कुरुक्षेत्र जिले में, लेकिन शेख चिल्ली जिले की पहचान है आपका फतेहाबाद जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदियों का नगर कहलाता है। तो दोस्तों नदियों का नगर कहलाता है आपका टोहाना नामक स्थान, जो कि आपका फतेहाबाद जिले में पड़ता है, ये आपका नदियों का नगर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का एकमात्र परमाणु संयंत्र कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों यह भी आपका हरियाणा के फतेहाबाद में गोरखपुर नामक स्थान पर स्थित है और इसकी स्थापना की गई थी आपकी 2014 में और ये आपका 2800 मेगावाट का परमाणु संयंत्र है, जो कि हरियाणा का एकमात्र परमाणु संयंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का सबसे छोटा गांव कौन सा है? तो दोस्तों हरियाणा का सबसे छोटा गांव है आपका फतेहाबाद जिले का गांव है आपका चितेन गांव, यानी फतेहाबाद जिले का गांव आपका चितेन गांव, जो कि आपका हरियाणा का सबसे छोटा गांव है। यहाँ पर अगर जनसंख्या की बात करें तो, तो यहाँ पर आपके कुल 432 व्यक्ति का आपका सैलाब है, यानी 432 लोग यहाँ पर रहते हैं, जो कि आपके हरियाणा का सबसे छोटा गांव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में अड़सठवीं राष्ट्रीय स्तरीय सीनियर महिला कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया?
तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी चरखी दादरी में। हरियाणा के चरखी दादरी में अड़सठवीं राष्ट्रीय स्तरीय सीनियर महिला कबड्डी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world race walking athlete championship में गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो दोस्तों यह जीता है रेणु ने, जो कि आपके झज्जर जिले के निवासी हैं। इन्होंने world race walking athlete championship में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुशु इंटरनेशनल चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो दोस्तों वुशु इंटरनेशनल चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल ध्रुव ने जीता है और ये रोहतक जिले के निवासी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Laureus world breakthrough of the year पुरस्कार किसे दिया गया है? तो दोस्तों यह दिया गया है नीरज चोपड़ा को। Laureus world breakthrough of the year पुरस्कार आपका नीरज चोपड़ा को दिया गया है। और नीरज चोपड़ा के द्वारा टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के लिए जैवलिन थ्रो में 87.58 मीटर भाला फेंक में भारत के लिए इन्होंने गोल्ड मेडल दिलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्तरवीं राष्ट्रीय सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में किस राज्य की पुरुष टीम ने खिताब जीता है? तो दोस्तों यह जीता है हरियाणा राज्य ने, जो कि सत्तरवीं राष्ट्रीय सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में पुरुष टीम ने खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय की नवनियुक्त कुलपति किसे बनाया गया है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी डॉक्टर रचना मिश्रा को बी आर अंबेडकर का नया नवनियुक्त कुलपति बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? तो हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति है प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार, जो कि आपके केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के कुलपति कौन है? तो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के कुलपति है आपके सोमनाथ सचदेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? तो दोस्तों चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति है B R Kamboj. Next question है, पैंतीसवीं अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का थीम राज्य कौन सा है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर आपका ए रहेगा, यानी जम्मू कश्मीर, जो कि आपका पैंतीसवें सूरजकुंड हस्तशिल्प का थीम राज्य है। इससे पहले आपका हिमाचल प्रदेश को पैंतीसवें सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का थीम राज्य चुना गया था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर थीम राज्य बना है।
और थीम कंट्री आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का पार्टनर कंट्री कौन बना है? तो पार्टनर कंट्री की बात करें तो उज्बेकिस्तान आपके पैंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का पार्टनर कंट्री बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार सूरजकुंड मेले का आयोजन कब किया गया? तो दोस्तों पहली बार इसका आयोजन आपका उन्नीस सौ सतासी में किया गया था और हर साल यह आपका एक से पंद्रह फरवरी तक इस मेले का आयोजन किया जाता है, लेकिन अब की बार इसे 19 मार्च से 4 अप्रैल तक इसका आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम थीम राज्य कौन सा था? तो दोस्तों प्रथम थीम राज्य था आपका राजस्थान, जो कि उन्नीस सौ निन्यानवे में प्रथम थीम राज्य बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो आप सभी के लिए कृपया कमेंट करके जरूर बताएं कि हरियाणा प्रदेश को केंद्र सहित कितने नए ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे मिले हैं। हमारे पास और ऑप्शन है दो, तीन, चार या पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आपको कल की वीडियो में पूछा गया था कि हरियाणा के किस जिले में मल्टी डिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटी को स्थापित किया जाएगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर था आपका नौ जिले में, जो कि आपके मल्टी डिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटी को स्थापित किया जाएगा। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।